gourfarming यूट्यूब परिवार में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं सिलिकॉन के बारे में। आज का वीडियो बहुत खास होने वाला है। आज का वीडियो आप भी एंड तक वॉच कीजिएगा। उसी के साथ में अगर आपके दोस्त हैं या फिर जो एक्टिव किसान हैं, उनमें भी ये वीडियो बिल्कुल शेयर कीजिएगा। तो आज की वीडियो में हम सिलिकॉन के बारे में डिटेल से बात करेंगे। आज हमने आठ पॉइंट ऐसे बनाए हैं जो कि सिलिकॉन को कवर करेंगे। सबसे पहला जो पॉइंट है वो सिलिकॉन क्या है, दूसरा पॉइंट है सिलिकॉन का स्प्रे किस प्रकार से किया जाए, तीसरा पॉइंट है सिलिकॉन का मोड ऑफ एक्शन, इसका काम करने का तरीका, चौथा पॉइंट है सिलिकॉन के प्रकार, और जो हमारा पांचवा पॉइंट है इसमें हम जानेंगे कि सिलिकॉन का उपयोग हमें कौन कौन सी फसलों पर किया जाना चाहिए। जो हमारा छठा पॉइंट है उसमें हम सिलिकॉन के फ़ायदे जानेंगे, और सातवां पॉइंट हमारा जो है उसमें हमने सिलिकॉन के प्लस पॉइंट को रखा है, मतलब जो सिलिकॉन जिसका हम उपयोग करते हैं उसके क्या क्या प्लस पॉइंट है जो कि इसे और भी खास बनाता है। उसी के बाद हम जो हमारा जो आठवां पॉइंट है उसमें हम कवर करेंगे कि सिलिकॉन के क्या क्या नुकसान है। चलिए तो अब हम डिटेल में बात करते हैं कि सिलिकॉन क्या है। जैसे कि आप सभी को पता है कि पौधे को अपना जीवन काल पूरा करने के लिए सत्रह पोषक तत्वों की ज़रूरत पड़ती है, जिनमें से कुछ पोषक तत्व होते हैं प्राइमरी, कुछ पोषक तत्व होते हैं सेकेंडरी और कुछ होते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट। इनके बारे में अगर आपको डिटेल में वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में येस टाइप जरूर कीजिएगा। लेकिन सिलिकॉन न तो प्राइमरी है, न तो सेकेंडरी है और न ही माइक्रोन्यूट्रिएंट पोषक तत्व है। सिलिकॉन एक फंक्शन न्यूट्रिएंट है। एफ न्यूक्लियस नाम के एक साइंटिस्ट हुए थे, उन्होंने पौधे के लिए बीस पोषक तत्व बताए थे, जिनमें से एक पोषक तत्व होता है सिलिकॉन। लेकिन सिलिकॉन एक ऐसा पोषक तत्व है जिसे अगर आप अपने पौधे में नहीं दोगे तो भी यह बाकी जो सत्रह पोषक तत्व है उनसे अपनी कमी को पूरा कर लेता है। इसके बाद हम हमारा सेकंड पॉइंट आता है स्प्रे या फर्टिगेशन, या फिर हम सेकंड पॉइंट को ये मान सकते हैं कि हमें सिलिकॉन का उपयोग किस प्रकार से करना चाहिए। सिलिकॉन का उपयोग दो प्रकार से हो सकता है, एक तो स्प्रे के तौर पर और दूसरा ज़मीनी तौर पर, मतलब हम ज़मीन में भी देखकर सिलिकॉन का उपयोग कर सकते हैं। अगर स्प्रे की बात करें तो स्प्रे को आप सभी को पता है कि नॉर्मली हम किसी भी केमिकल के साथ मिलाकर इसका स्प्रे कर सकते हैं या इसे सिंगल यूज़ में भी ले सकते हैं। सिलिकॉन का अगर ज़मीनी तौर पर उपयोग देखा जाए तो हम इसे ड्रिप के माध्यम से भी चला सकते हैं। उसी के साथ में अगर हम डीएपी, यूरिया, पोटास, सल्फर किसी भी के भी साथ में अगर सिलिकॉन को देना चाहते हैं तो दे सकते हैं। लेकिन यहाँ पर पौधे सिर्फ सिलिसिक फॉर्म में ही इस पौधे की जड़ें इसे अवशोषित करती हैं। मतलब आप सिलिकॉन को किसी भी फॉर्म में अगर ज़मीन में देते हैं तो वह पहले कन्वर्ट होता है सिलिसिक फॉर्म में, उसके बाद में पौधों को मिलता है। इसके बाद हम तीसरे पॉइंट की बात करें कि सिलिकॉन का मोड ऑफ एक्शन क्या है, मतलब कि सिलिकॉन के काम करने का तरीका क्या है। अगर हम सिलिकॉन को ज़मीन में डालते हैं तो यह ज़मीन के पीएच को मेंटेन करता है साढ़े छः से सात तक, ज़मीन को भुरभुरा बना कर रखता है। अगर हम सिलिकॉन को स्प्रे तौर पर उपयोग में ले रहे हैं तो यह पौधों की जो पत्तियां हैं उनके सेल को मजबूत करता है, जिससे कि फोटोसिंथेसिस की मात्रा में बढ़ोतरी होती है और क्लोरोफिल बढ़ता है। अगर क्लोरोफिल बढ़ेगा तो प्रकाश के संश्लेषण की जो क्रिया है उसमें बढ़ोतरी होगी और पौधा भोजन ज़्यादा बनाएगा। और अगर पौधा भोजन ज़्यादा बनाएगा तो स्वाभाविक बात है कि पत्तियाँ बड़ी होंगी, जिससे कि कीटों का प्रकोप भी कम होगा। उसके साथ में अगर पत्तियाँ बड़ी होगी तो पौधा स्वस्थ रहेगा और पौधा अगर स्वस्थ रहेगा तो जैसे कि आप सभी को पता है कि उत्पादन में बढ़ोतरी होगी। उसी के साथ में सिलिकॉन क्या करता है कि जैसे ही हम फसलों पर अपना सिलिकॉन का स्प्रे करते हैं तो यह बारिश हुआ, ठंड हुआ, गर्मी हुई या फिर किसी भी केमिकल का स्ट्रेस अगर पौधे के ऊपर है तो वो स्ट्रेस को दूर करता है, मतलब पौधों को हमेशा स्वस्थ बनाकर रखता है। उसके बाद हमारा जो चौथा पॉइंट आता है कि सिलिकॉन के कितने प्रकार हैं। अगर देखा जाए तो सिलिकॉन चार प्रकार का होता है। पहला होता है सिलिसिक एसिड, दूसरा होता है सिलिकॉन ऑक्साइड, तीसरा होता है कैल्शियम सिलिकेट, चौथा होता है पोटेशियम सिलिकेट। इन चारों के बारे में अगर डिटेल में बात करें तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगा, इनके बारे में नेक्स्ट वीडियो में कभी भी बात करेंगे। इसके बाद हमारा आता है पाँचवा पॉइंट कि हमें सिलिकॉन का कौन कौन सी फसलों में उपयोग करना चाहिए। वैसे अगर देखा जाए तो सिलिकॉन का उपयोग सब्जी वर्गीय फसलें, अनाज वर्गीय फसलें, फल वर्गीय फसलें, मोटे अनाज, ओवरऑल हम सभी फसलों में इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके बाद हमारा छठा पॉइंट आता है कि सिलिकॉन के क्या-क्या फ़ायदे हैं। अगर देखा जाए तो वैसे तो सिलिकॉन के काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे हैं, लेकिन इस वीडियो में मैंने कुछ मेन मेन पॉइंटों को कवर अप किया है जिससे कि आप सभी को पता चल सके कि सिलिकॉन के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। सबसे पहला फ़ायदा जो कि आप सभी को भी पता है, सिलिकॉन जब भी बारिश का समय रहता है तो आपको दुकानदार के द्वारा भी, उसी के साथ में जो अनुसंधान केंद्र है वैज्ञानिकों द्वारा भी आपको सिलिकॉन बेस्ड चिपको की हिदायत दी जाती है। ये क्या काम करता है कि आपका जो भी केमिकल होता है, जो भी पेस्टिसाइड होता है, उसका आप स्प्रे करते हैं, उसके आधा घंटे के बाद अगर बारिश भी आ जाती है, ये उसे हंड्रेड परसेंट तक रिजल्ट देने के काबिल बनाता है। फसलों के लिए सबसे अच्छा होता है मिट्टी का पीएच बैलेंस। अगर मिट्टी का पीएच बैलेंस 6.5 या 7 है तो आपकी जो फसल है वो आपको 100 परसेंट तक प्रोडक्शन देगी। लेकिन अगर आपका मिट्टी का पीएच बैलेंस 6.5 से कम है या फिर 7 से ऊपर है तो ऐसे में क्या होता है कि आप जो भी फर्टिलाइज़र जो भी फर्टिलाइज़र आपके पौधों को देते हो, आपके फसलों को देते हो, जैसे कि डीएपी हुआ, नाइट्रोजन हुआ, पोटाश हुआ, कैल्शियम हुआ, सल्फर हुआ, किसी को भी आप अगर अपनी फसलों में फर्टिगेशन करते हैं तो ऐसे में क्या होता है कि यह है मिट्टी में वैसे ही पड़ा रहता है, क्योंकि आपकी मिट्टी या तो क्षारीय हो जाती है या फिर अम्लीय हो जाती है। तो सिलिकॉन क्या होता है कि मिट्टी में जाकर मिट्टी के पीएच को बैलेंस करता है, जिससे कि जो भी आपके पोषक तत्व मिट्टी में पड़े हुए हैं उन्हें पौधे ग्रहण करता है। उसी के साथ में सिलिकॉन क्या करता है कि जो फसलों के ऊपर स्ट्रेस रहता है, मतलब कि जैसे कि आपकी बारिश अधिक हो गई तो उस पर भी स्ट्रेस पड़ गया, फसलें आपकी बढ़ी नहीं रही है, तो उसमें आपकी स्ट्रेस से निकालता है आपकी फसल को। उसी के साथ में अगर ठंड ज़्यादा पड़ गई तो ऐसे में स्ट्रेस से आपकी फसल को बाहर निकलता है। कोहरे में भी आप इसका उपयोग कर सकते हैं। अगर आपके क्षेत्र में अगर कोहरा पड़ने वाला है और आप सिलिकॉन का उपयोग करते हैं तो कोहरे से भी आपकी फसल को बढ़ाता है। उसी के साथ में अगर गर्मी ज़्यादा पड़ गई या किसी भी केमिकल का ज़्यादा उपयोग आपने कर लिया है, उसका स्ट्रेस है, तो ऐसे में फसलों को स्ट्रेस से बाहर भी निकालता है। इन सभी बातों के बाद अब आता है हमारा सातवां पॉइंट, प्लस पॉइंट। सिलिकॉन का ऐसा कौन सा प्लस पॉइंट है जिससे कि यह और भी खास बन जाता है।
अगर इसके ख़ास बात की बात करें तो इसे आप सीड ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं। अगर आप इससे सीड ट्रीटमेंट करते हैं तो इससे सीड के आसपास नमी बनी रहती है, जिससे कि अंकुरण काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है। उसी के साथ में आप इसे फर्टिलाइज़र केमिकल के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे कि ये इसके रिजल्ट को और भी बढ़ाता है, पौधों के स्ट्रेस को कम करता है, उसी के साथ में मिट्टी के पीएच को बैलेंस करके रखता है। उसी के साथ में आप इसे टॉनिक और फंगिसाइड की तरह भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब कि आप बोलोगे भैया इसे टॉनिक और फंगिसाइड के तरह किस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा बताइए। तो सिलिकॉन क्या करता है कि पौधे के जो सेल होते हैं उन्हें मजबूत बनाता है, और सेल अगर मजबूत होते हैं तो यहाँ पर फोटोसेंसिंग ज़्यादा बढ़ती है और प्रकाश संश्लेषण क्रिया से भोजन भी ज़्यादा बनता है, तो ये एक टॉनिक की तरह काम करा। और उसी के साथ में अगर फंगिसाइड की बात करें तो ये सेल को काफ़ी ज़्यादा मजबूत बनाता है, और फंगस हमेशा क्या करता है कि सेल को सबसे ज़्यादा डैमेज करता है, और सेल को डैमेज करने के बाद ही फंगस अपना अटैक पौधे के ऊपर करता है। तो ये एक फंगिसाइड की तरह भी काम करा। ओवरऑल अगर देखा जाए तो फसल के बेसल डोज से लेकर सीड ट्रीटमेंट, उसके बाद फ्लावरिंग स्टेज, मेच्योरिंग स्टेज तक हमें सिलिकॉन की ज़रूरत रहती है। तो सिलिकॉन का आप उपयोग करते हैं या नहीं करते हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेगा। अब आता है हमारा लास्ट पॉइंट कि सिलिकॉन के क्या क्या नुकसान है। सिलिकॉन का अगर हम हद से ज़्यादा उपयोग करते हैं तो हमारी ज़मीन को, उसी के साथ में हमारी फसलों को सिलिकॉन का क्या क्या नुकसान है। सिलिकॉन का उपयोग हद से ज़्यादा करते हैं तो इसका हमारी सॉइल पर और हमारी फसलों पर किसी भी प्रकार का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, क्योंकि सिलिकॉन का जो पीएच है वो सेवन है, जिससे कि ना तो ये क्षारीय होता है और ना ही ये अम्लीय होता है। इसे हम 100% ऑर्गेनिक मान सकते हैं। जो हमारा नेक्स्ट वीडियो है इसमें हम आपको सभी को बताने वाले हैं कि सिलिकॉन के कौन-कौन से प्रोडक्ट हैं जिनका हमें उपयोग करना चाहिए। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को ऑल पर कीजिए, जिससे कि आपको खेती किसानी से जुड़ी जानकारी समय-समय पर मिल सके। बाकी एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद।